प्राण की UPASANA दीर्घायुष्य प्राप्त करने के लिए प्राण की UPASANA अत्यंत आवश्यक है। हे ज्ञान के स्वामी, हे ज्ञानपते, ब्रह्म विद्या ही उमा है। इस ब्रह्म विद्या से युक्त ब्रह्मज्ञानी ही सोम है। उन ज्ञानियों में योग साधना के अनुभव से जिन प्राणों का ज्ञान होता है, उन छाती में रहने वाले प्राणों को उत्तम पूरक और रेचक, उत्तम आने जाने वाला करो। यह प्राण अपने वश में होगा तो महान सिद्धि मिलेगी। ज्ञान प्राप्त करें, फिर प्राणों को वश में करें, पूरक और रेचक इनका अभ्यास करें। इस छाती में रहने वाला प्राण यदि वश में हो गया तो दीर्घ जीवन प्राप्त हो जाएगा, निरोगी रहा जा सकेगा, स्वास्थ्य सुख मिलेगा। इस प्रकार इस अध्याय में ही महत्व की साधना बताई है। जो इसका अनुष्ठान करेगा उसको स्वास्थ्य, आरोग्य और दीर्घ जीवन का सुख प्राप्त होगा। सोम, अब इस अध्याय में सोम का वर्णन इस प्रकार है। भूरे रंग का, अपनी शक्ति से बढ़ने वाला, चमकने वाला, स्वर्ग में रहने वाला, हिमालय की ऊंची चोटी पर उगने वाला, मन का स्वामी, मन का उत्साह बढ़ाने वाला, सामर्थ्यवान, बलवान, उत्तम बुद्धि देने वाला, मन को उत्तेजित करने वाला, द्युलोक से वृष्टि कर ताकि पानी की लहरें उछलें और रोग रहित अन्न मिले, उस धारा से छनता जा जिसके कारण दुधारू और बछड़े सहित गायें हमारे घर के पास आएं और उनका दूध सोमरस में मिलाया जावे। हमारे बल बढ़ाने के लिए भेड़ के बालों की छलनी में से धार बनाकर नीचे बर्तन में जल्दी आ। राक्षसों को मारकर पहले के समान तेज की किरणों को प्रकाशित करते हुए छनकर बर्तन में जा। सबको जानने वाले, बहुत प्रगति करने वाले, यज्ञ में जाने वाले, आगे रहने वाले, सोम पीने की इच्छा करने वाले, इस इंद्र के लिए सोम दो। हे सोम, तू शत्रुओं को मारने वाला, सब मनुष्यों का कल्याण करने वाला, देवों के लिए अनुकूल कर्म करने वाला, तू गायों के कल्याण करने के लिए शुद्ध हो। गाय का दूध सोम में मिलाया जाता है, इस कारण गायों को आनंद होता है। हे सोम, इंद्र के पीने के लिए और उसे आनंद देने के लिए तू बर्तन में गिरता है, छाना जाता है। हे शुद्ध होने वाले सोम, उत्तम वीर्य से युक्त धन हमारी सहायता करने के लिए इंद्र से लेकर हमें दे। जिस रीति से दिव्य प्रजाएं आनंदित रहें, ऐसा कर। हमारी बुद्धि शीघ्र ही उत्तम हो, ऐसा कर। अनेक कर्म करने वाला और शत्रु सेना को हराने वाला हो। सोमरस में दूध मिलाओ ताकि उस दूध से बलवान सोम का धारण हो। वे गायें अपना घर जानें। जिस प्रकार बछड़े अपनी माताओं से मिलकर रहते हैं, उसी प्रकार अपने बंधुओं से वे मिलकर रहें। गायों का घर सोम है। इसका अर्थ है कि सोम में गायों का दूध मिलाया जाता है। गाय का दूध अपने घर जाता है, अर्थात सोम में दूध मिलाया जाता है। यह अलंकारिक वर्णन है।
सोम में दूध हाथ से कूटे जाने वाले पत्थर के द्वारा कूटकर निचोड़ा गया सोमरस शुद्ध करो और इस मधुर सोम रसों में दूध मिलाओ। नमस्कार करते हुए सोम के पास जा बैठो और उस सोम रस में दही या दूध मिलाओ और वह सोमरस इंद्र को दो। इस प्रकार सोम को इंद्र के लिए देने का वर्णन है। अन्य देवों को भी इस प्रकार सोमरस पीने के लिए दिया जाता है। सुभाषित आकाश से वर्षा अच्छी तरह गिरा और रोग रहित बहुत सारा अन्न हमें दे। तू मूसलाधार बरसात गिरा, जिसके कारण दूध देने वाली गायें यहाँ हमारे घर आएँ। देव आनंद से शब्द सुने, राक्षसों को मारकर पहले के समान अपने तेज से तेजस्वी हो। सब जानने वाले, बहुत प्रगति करने वाले, सबसे आगे रहने वाले को भरपूर अन्न दे। बुद्धिमान इंद्र तुम्हारे सारे मनोरथों को जानता है, वह शत्रुओं को हराता है और तुम्हारी सब कामनाओं को पूरा करता है। सब जीतने योग्य और स्पर्धा करने वालों का नाश करके वह इंद्र तुम्हारा निःसंशय संरक्षण करेगा। तू शत्रुओं का नाश करने वाला, सब मनुष्यों का कल्याण करने वाला और देवों के अनुकूल कार्य करने वाला है। गायों को सुख दे, मन की शक्ति को जाने और मन पर शासन करे। उत्तम पराक्रम करने के सामर्थ्य से युक्त धन हमें दे। प्रसिद्ध धनवानों, बलवानों तथा मनुष्यों के हित करने वालों के तथा दान देने वालों के सामने तू प्रकट होता है। जिस इंद्र ने शत्रुओं की निन्यानवे नगरियों को अपने बाहुबल से तोड़ डाला, वृत्र को मारने वाले इंद्र ने अहि को मार दिया। वह कल्याण करने वाला इंद्र हमारा मित्र है। वह घोड़े, गाय और जो इनके साथ मिलने वाला अन्न बहुत दूध देने वाली गायों के समान हमें देता है। सूर्य यज्ञ करने वाले को आरोग्यमय दीर्घायु देता है। बहुत से सोमरस के मीठे पेय वह पिए, वायु से प्रेरित किए गए स्वयं की हर तरह से रक्षा करता है। प्रजाओं का उत्तम पोषण करता है। अनेक रीतियों से वह विशेष तेजस्वी होता है। विशेष तेजस्वी और विशाल निश्चय से शत्रुओं का नाशक, दुष्टों को मारने वाला, असुरों को मारने वाला, सपत्नों शत्रुओं को मारने वाला तेजस्वी वीर उत्पन्न हुआ है। ये तेजस्वी पदार्थों में उत्तम तेजस्वी, सब जगह विजय करने वाले, धन जीतने वाले, महान और प्रसिद्ध तेज हैं। सबको प्रकाशित करने वाला, स्वयं प्रकाशमान यह महान सूर्य देखने में बड़ा सामर्थ्यवान, अविनाशी और तेजस्वी सामर्थ्य को फैलाता है। यज्ञ उत्तम रीति से समाप्त कर, जैसे अपने पुत्रों को पिता धन देता है, उसी प्रकार तू हमें दे।
यज्ञ में हम मनुष्य प्रकाश प्राप्त करें। अज्ञात, कुटिल, पापी और अमंगल शत्रु हम पर आक्रमण न करें। हे शूर, तेरी सहायता से सुरक्षित हुए हम बहुत से संकटों के प्रवाह से पार हों। आज, कल और परसों अर्थात हमेशा हमारी रक्षा कर। हे सज्जनों के संरक्षक, हमेशा हमें दिन और रात में सुरक्षित कर। यह धनवान इंद्र सुख से पराक्रम करने के लिए शत्रु को नष्ट करने वाला, शूर, अत्यधिक ऐश्वर्यवान और मिल मिलाकर रहने वाला, जो वज्र को धारण करते हैं, वे तेरे दोनों बाहु बलवान हैं। स्त्री के साथ रहने वाला अर्थात विवाहित, पुत्र वाले, उत्तम दान देने वाले, आगे रहने वाले, हम विद्या देवी को सहायता के लिए बुलाते हैं। विद्या का उपासक, विद्वान, ज्ञानी, विद्या देवी स्तुति के योग्य हैं। सविता देव के उस श्रेष्ठ तेज का हम ध्यान करते हैं, जो हमारी बुद्धियों को प्रेरणा देता है। हे ज्ञानपते, ज्ञान से और योग से छाती में रहने वाले प्राण को अच्छी तरह से आने और जाने वाला कर, प्राणायाम का अभ्यास कर, हमें दीर्घायु दे और हमें बल और अन्न भी दे। दुष्टों को दूर कर, वे तुम हमें द्युलोक और पृथ्वी पर के महान ऐश्वर्यों को दो, क्योंकि तुम्हारा देवों में महान बल प्रसिद्ध है। सत्य से सत्य का पालन करते हुए चाहने के योग्य बल प्राप्त करते हैं। ये आपस में द्रोह न करने वाले दोनों देव बढ़ते हैं। दान देने वाले अन्न के स्वामी महान रथ में बैठते हैं। ध्यान करने वाले उपासक सूर्य के तेजस्वी और चलायमान रूप का उपासना के लिए उपयोग करते हैं। उसकी किरणें आकाश में प्रकाशित होती हैं। इसके रथ में सुंदर दोनों तरफ जोड़े जाने वाले लाल रंग के शत्रुओं को हराने वाले तथा वीरों को ढोकर ले जाने वाले दो घोड़े जोड़े जाते हैं। अज्ञानी को ज्ञान देने वाले, रूप रहित को सुंदर रूप देने वाले सूर्य का उषा के आने के बाद उदय होता है। इस महान इंद्र ने बहुत सारा धन देने की योजना बनाई है। सबका विरोध करने वाला शत्रु उत्पन्न हो गए हैं। वे ऊपर सिर करके वन में होने वाले युद्ध में नष्ट हों। अनेक रूपों से शत्रु सेना को हराने वाला वह वीर है। अमर देव सब उत्तम कर्मों को प्रोत्साहन देता हुआ कुशलता से आगे जाता है। बलवान वीर युद्ध में जाता है। ज्ञानी यज्ञ को सिद्ध करता है। वे अपने घर जानते हैं। लड़के माता के साथ जाते हैं। अपने भाइयों के साथ वे मिलकर रहते हैं। वह श्रेष्ठ ब्रह्म निश्चय से भुवनों में व्याप्त रहता है, जिससे उग्र तेजस्वी सूर्य प्रकट हुआ है। उत्पन्न होते ही वह शत्रुओं को नष्ट करता है, जिसे देखकर सब प्राणी आनंदित होते हैं। सामर्थ्य से बढ़ने वाला तथा अनंत शक्तियों से युक्त ऐसा वह दुष्टों का शत्रु इंद्र शत्रु के दिल में भय उत्पन्न करता है। श्वासोच्छ्वास करने वाले और न करने वाले दोनों का हित करता है। तेरे आनंद में बढ़े हुए सब लोग तेरी भक्ति करने के लिए एक जगह इकट्ठे होते हैं। महान, अधिक और सामर्थ्यवान वीर को महान कर्म करने के लिए उत्साहित कर, कर्म करने की शक्ति के साथ तू उत्पन्न हुआ है। अपने सामर्थ्य से काम करने की तेरी इच्छा है। हे उत्साही वीर, अपने पराक्रम से तू महान हुआ है। शत्रु को हरा, विशेष ज्ञानी, तू स्तुति करने वाले को धन और चाहे हुए ऐश्वर्य को देता है। तेजस्वी तूने अपने सामर्थ्य से हिंसक शत्रुओं को युद्ध में जीत लिया है। द्यावा पृथ्वी को तेज से भर दिया है। इसके सामर्थ्य से तू बढ़ा, दूसरों को उत्तम प्रेरणा दे।